जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इंग्लिश Premier League के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा आर्सेनल और मैनचेस्टर यूनाइटेड के बीच में। दोस्तों, ये एक बहुत ही बढ़िया मैच होने वाला है। फेवरेट्स इसमें आर्सेनल ही रहेंगे because एक तो वो नंबर वन पोजीशन पे है लीग में इस वक्त और अमेजिंग परफॉर्मेंसेस दिए हैं उन्होंने। दूसरा, आज अपने घर पे खेलेंगे वो, तो वैसे भी क्राउड सपोर्ट पूरा रहेगा, तो फिर इसलिए आज आर्सेनल ही फेवरेट्स होंगे। आइए लाइनअप्स देख लेते हैं दोनों टीम्स का। तो आर्सेनल की बात की जाए तो आर्सेनल के स्ट्राइकिंग पोजीशन पे खेलेंगे एडवर्ड एनकेतिया, लेफ्ट विंग पे रहेंगे गैब्रियल मार्टिनेली, राइट विंग पे होंगे बकायो साका, सेंट्रल मिडफील्ड में थॉमस पार्टे, लेफ्ट मिडफील्ड में ग्रैनिट जाका और राइट में मार्टिन ओडेगार्ड। लेफ्ट बैक पे होंगे जिनचेंको, दो सेंटर बैक रहेंगे मिगेलिस और सलीबा और राइट बैक पे होंगे बेंजामिन वाइट। गोल गोलकीपर होंगे आरन रैमसडेल। अब अगर यहाँ से हमें सात प्लेयर पिक करनी है तो वो कौन से होंगे, आइए देख लेते हैं एक बार। लाइनअप्स खोल लेते हैं, फिल्टर लगा लेते हैं आर्सेनल का। तो एनकेटिया की बात की जाए तो ये प्लेयर बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, ठीक है। प्रीमियर लीग ने Premier League में से सोलह में से चार ही मैच स्टार्ट किए हैं, लेकिन दो गोल मारे हैं उसमें। That means जब भी खेलता है इम्पैक्ट डालता है। और आज वैसे भी आर्सेनल होम पे खेलने वाली है तो मैं इनको अपनी Team में हंड्रेड परसेंट रखूँगा। लेफ्ट विंग पे आपको दिख रहे हैं गार्बिन गैब्रियल मार्टिनेली। इनकी बात की जाए तो अठारह के अठारह मैच स्टार्ट किए हैं सीजन, सात गोल मारे हैं, शॉट ऑन टारगेट भी अच्छा है, चांस क्रिएशन बहुत बढ़िया है, पासेस भी ठीक ठाक हैं, तो इम्पोर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, इनको भी हम बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे। उसके बाद आपको राइट विंग पे दिखेंगे बकायो साका, जो कि one of the best players हैं in Arsenal team, in English Premier League also. अठारह के अठारह मैच स्टार्ट किए हैं, छः गोल हैं, सात असिस्ट हैं, चांस क्रिएशन बहुत हाई है, पासेस भी अच्छे खासे हैं और टैकल इंटरसेप्शन भी ठीक है। That means all round points देकर जाते हैं और कई बार ये फ्री किक्स भी लेते हैं, कॉर्नर्स भी लेते हैं, तो इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, तो इनको ड्रॉप तो बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट आपको देखेंगे लेफ्ट मिडफील्ड में ग्रैनिट जाका, जो कि इस सीज़न से थोड़ा सा गोल थ्रेट भी हो गए हैं, काफ़ी गोल मार रहे हैं, शूट्स लेते हैं लॉन्ग डिस्टेंस। अठारह के अठारह मैच स्टार्ट किए हैं, तीन गोल किए हैं, चार असिस्ट हैं, चांस क्रिएशन अच्छा है, पासेस भी चालीस के अराउंड है और इंटरसेप्शन टैकल उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। लास्ट के दो मैचेस के परफॉर्मेंस इनके काफ़ी अच्छे हैं। टॉटनहम के खिलाफ नब्बे मिनट खेले, पैंतालीस पासेस, एक चांस क्रिएटेड और दो इंटरसेप्शन, एक टैकल।
न्यूकासल के खिलाफ भी नब्बे मिनट खेले, फोर्टी नाइन पासेस, तीन चांस क्रिएट किए और एक टैकल। तो बेसिकली ये पंद्रह से बीस पॉइंट आपको देखे जाएंगे, लेकिन अगर इनका असिस्ट आता है और ये अगर टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट दे जाते हैं, जो कि ये अभी नहीं दे रहे हैं क्योंकि ये लेफ्ट मिडफील्ड में खेल रहे हैं, अगर ये सेंटर में खेलते हैं तो ये डिफेंसिव पॉइंट्स ज़्यादा देखे जाते हैं, जहाँ पर थॉमस पार्टे आपको दिख रहे हैं। तो अभी के लिए मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ क्योंकि और बेटर ऑप्शंस मेरे को मिल रहे हैं। थॉमस पार्टे की बात की जाए तो ये भी एक सरप्राइजिंग गोल थ्रेट हो गए हैं आर्सेनल की तरफ से। काफ़ी शूट्स लेते हैं, मैंने नोटिस किया है अभी ये। और आप इनकी रेटिंग्स देखिए, अगेंस्ट टॉटनहम 7.9 की रेटिंग है, नब्बे मिनट खेले, 68 पासेस किए, एक चांसेस भी क्रिएट किया, चार टैकल किए, एक इंटरसेप्शन। अगेंस्ट न्यूकासल भी नब्बे मिनट खेले, अठहत्तर पासेस किए, एक की पास किया, तीन टैकल, एक इंटरसेप्शन। तो डिफेंसिव पॉइंट्स के लिए अगर आपको किसी के पास जाना है फ्रॉम आर्सेनल तो आप पार्टे को ले सकते हैं। राइट विंग पे आपको देखेंगे ओडिगार्ड। ओडिगार्ड ने लास्ट मैच में गोल मारा। इस सीज़न इन्होंने सत्रह के सत्रह मैच स्टार्ट किए हैं, आठ गोल किए हैं, पाँच असिस्ट हैं, चांस क्रिएशन बहुत हाई है, पासेस भी अच्छे खासे हैं और टैकल भी करते हैं। तो और ये फ्री किक्स भी लेते हैं, तो इसलिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ओडिगार्ड को मैं ड्रॉप नहीं करूँगा, सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत हाई है इनका। अब आते हैं डिफेंस में। डिफेंस में बात की जाए तो लेफ्ट बैक पे आपके दिखेंगे जिनचेंको, जो एक बहुत ही क्रिएटिव फुल बैक हैं, बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं, टैकल इंटरसेप्शन भी अच्छे खासे कर देते हैं। ग्यारह में से दस मैच स्टार्ट किए हैं, एक असिस्ट है, चांस क्रिएशन उतना खास नहीं है, पासेस काफ़ी हाई हैं, टैकल अच्छा है, इंटरसेप्शन ओके ओके है। नेक्स्ट आपको देखेंगे गेब्रियल मेगैलिस, जो कि हमेशा एक हेडर से थ्रेट रहते हैं। ये हेडर से गोल मारने में बहुत अच्छे हैं, दो गोल मार चुके हैं इस सीज़न, पचपन पासेस एवरेज करते हैं हर मैच में, इंटरसेप्शन ठीक है, टैकल भी ठीक है। सलीबा की बात करें तो सलीबा भी एक थ्रेट है फ्रॉम हेडर, दो गोल मार चुके हैं सीज़न, एक असिस्ट भी कर चुके हैं, अराउंड साठ पासेस एवरेज, इंटरसेप्शन टैकल भी गेब्रियल मेगैलिस के आसपास ही है। नेक्स्ट आपको देखेंगे बेंजामिन वाइट, जो कि खेलेंगे राइट बैक पे। इनके परफॉर्मेंसेस बहुत ही अच्छे हैं रिसेंटली, अठारह के अठारह मैच स्टार्ट किए उन्होंने, दो असिस्ट किए हैं, की पास ठीक है, पासेस भी चवालीस हैं एवरेज पर गेम, इंटरसेप्शन टैकल अच्छा है। तो बेन वाइट को तो मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूँगा। अब बेन वाइट और जिनचेंको, इन दो को मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूँगा। मेघालिस या सलीबा में से किसी एक को पिक करना है तो ये आपकी चॉइस होगी। अगर हम पॉइंट्स देखें तो टॉटनहम के खिलाफ तैंतीस पॉइंट दिए मेघालिस ने, न्यूकासल के खिलाफ पैंतालीस दिए, वहीं सलीबा ने टॉटनहम के खिलाफ तैंतीस दिए और न्यूकासल के खिलाफ चौंतीस दिए। तो कुछ खास फ़र्क नहीं है, बट आप किसी को भी पिक कर सकते हैं। अगर आपको सेफ जाना है तो आप जनता के साथ जाइए, मेघालिस को पिक करिए। तो अभी के लिए हम मेघालिस को ही पिक कर लेते हैं। अब आ जाते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ। तो गोलकीपर डीजिया ही लिए जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है आर्सेनल काफ़ी अटैक करेगा और डीजिया एक अच्छे गोलकीपर हैं, तो इनके पास अच्छे खासे चांसेस मिलेंगे सेव्स करने के। डिफेंस में बात की जाए, अगर हमें किसी को पिक करना हो, अगर लेफ्ट बैक पे ल्यूक शॉ स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो मैं ल्यूक शॉ को पिक करूँगा, ठीक है। अटैकिंगली भी अच्छे हैं ये और डिफेंसिव पॉइंट्स भी देकर जाते हैं, तो इनको मैं ड्रॉप नहीं करूँगा। उसके बाद मिडफील्ड में ब्रूनो फर्नांडिस को मैं किसी भी कीमत पर ड्रॉप नहीं करूँगा। Most creative player in Manchester United, defensive work भी करते हैं, फ्री किक्स भी लेते हैं और पेनल्टीज़ भी लेंगे in absence of Anthony Martial. तो ब्रूनो हो गए। उसके बाद रैशफोर्ड बहुत ही अमेजिंग फॉर्म में है, तो इनको ड्रॉप करने का तो सवाल ही नहीं उठता, इनको हंड्रेड परसेंट हम अपनी Team में रखेंगे। लास्ट मैच में इनको थोड़ी सी इंजरी हो गई थी, अब I don't know ये आज स्टार्ट करेंगे या नहीं करेंगे, अभी तो ये पॉसिबल लाइनअप में दिखा रहे हैं तो इसलिए इनको हम इनको पिक कर रहे हैं। अगर ये स्टार्ट नहीं करते हैं तो वेगहॉस्ट भी एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। बहुत ही बढ़िया स्ट्राइकर हैं ये और इन्हें ईपीएल में खेलने का एक्सपीरियंस भी है, ऐसा नहीं है कि ये नए हैं इंग्लिश Premier League में, ये पहले खेल चुके हैं, ठीक है। तो अभी के लिए हम रैशफोर्ड को ही पिक कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि मैनचेस्टर यूनाइटेड गोल नहीं मार पाएगा और एज सच कोई थ्रेट पोज नहीं कर पाएगा आर्सेनल के खिलाफ, तो आप कैसेमीरो को भी पिक कर सकते हैं, ये अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट्स आपको देके जा सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि एंटनी गोल मारेंगे तो आप रैशफोर्ड की जगह एंटनी को भी पिक कर सकते हैं, क्योंकि अगर एंटनी का गोल आएगा तो ये अराउंड पचास प्लस पॉइंट देंगे रैशफोर्ड के मुकाबले, जो कि चालीस प्लस देंगे क्योंकि वो एक स्ट्राइकर है। अभी के लिए मैं रैशफोर्ड को ही पिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो हमारी Team बनती है वो कुछ इस तरीके से है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो कैप्टन मेरे रहेंगे बकायो साका, ठीक है, और वाइस कैप्टन मैं बनाऊंगा फ्रॉम मार्टिनेली या एनकेटिया में से किसी एक को, ठीक है। अभी के लिए मैं एनकेटिया को बना रहा हूँ, ठीक है, और आप मार्टिनेली को भी बना सकते हैं जो कि एक सेफ़ चॉइस है। मैं थोड़ा रिस्की जा रहा हूँ। वाइस कैप्टन ऑप्शंस ओडिगार्ड भी बहुत बढ़िया ऑप्शन है, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, ठीक है। ब्रूनो फर्नांडिस भी अच्छे ऑप्शन है और रैशफोर्ड भी बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि रैशफोर्ड का फॉर्म भी बहुत अमेजिंग चल रहा है, ठीक है। मैं एनकेटिया को बना रहा हूँ, थोड़ा सा रिस्की जा रहा हूँ मैं, ठीक है। आप लोग अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। और जो भी फाइनल अपडेट होगा दोस्तों वो आपको टेलीग्राम चैनल पर दिया जाएगा। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएँ। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, हमारे किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे लिंक दिख जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, जस्ट अ सेकेंड, एक मिनट दीजिए मुझे, तो सर्च करना पड़ेगा। जैसे आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा बेल आइकन, बेल आइकन के जस्ट पास आपको सब्सक्राइब दिखाई देगा, उसे प्रेस करें, देन बेल आइकन में नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें। और नोटिफिकेशंस में ऑल करने के बाद आपको नोटिफिकेशन बेल आइकन के जस्ट ऊपर मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। Then join our official Telegram channel के पास मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। देन आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। डायरेक्ट सर्च करके ना ज्वाइन करें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसके थ्रू ही ज्वाइन करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।